हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और ज़बरदस्त वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं poco m2 के बारे में। अभी हाल में कंपनी ने पोको का एक नया मोबाइल poco m2 Pro को लॉन्च किया था, जो कि काफ़ी सिमिलर था Redmi Note 9 Pro से। और इसी कड़ी में एक और नया नाम जुड़ गया है poco m2, जो कि काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है Redmi 9 Prime से। तो दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा सिमिलर स्पेक्स हैं इसके Redmi 9 Prime से। कौन कौन से फीचर और कौन कौन से फीचर में बदलाव किया गया है और कौन कौन से खास फीचर आपको इसमें मिलने वाले हैं, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन एंड डिस्प्ले के बारे में। तो आपको इसमें Redmi 9 Prime की तरह ही I P S L C D का 6.53 इंच का फुल एच डी रेजुलेशन के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, जिसका रेजुलेशन 1080 इंटू 2340 है। बात करें अगर इसके बैक पैनल की तो आपको इसमें प्लास्टिक बैक वाला ही पैनल देखने को मिल जाता है, जो कि डिजाइन में भी काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है Redmi 9 Prime से। हालांकि दोस्तों, इसमें आपको रैम थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलेगी और इसमें सिक्स जी बी का रैम आपको देखने को मिल जाता है, जबकि Redmi के 9 Prime में आपको फोर जी बी का ही रैम दिया गया था। तो यहाँ पर रैम में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट किया गया है। साथ में आपको इसमें सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज भी दिया गया है। बात करें अगर कैमरे की तो इसके बैक में आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का होने वाला है, सेकेंडरी कैमरा 8 मेगापिक्सल का, अल्ट्रा वाइड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 5 मेगापिक्सल का इसमें मैक्रो कैमरा भी सेटअप किया गया है, जो कि का बिल्कुल सिमिलर है आपको Redmi 9 Prime से। फ्रंट में भी आपको Redmi 9 Prime की तरह ही 8 मेगापिक्सल का वाटर ड्रॉप नॉच वाला कैमरा देखने को मिल जाता है। और अगर परफॉर्मेंस को देखें तो इसमें आपको MediaTek Helio का जी एट्टी वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि बिल्कुल ही सिमिलर है Redmi 9 Prime से। Redmi 9 Prime में भी यही प्रोसेसर आपको सेटअप किया गया है, तो परफॉर्मेंस में आपको इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है और कोई भी हैवी गेम आप इसमें स्मूथली खेल पाएंगे। बात करें अगर बैटरी की तो इसमें आपको 5000 एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जो कि 18 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आता है। I R blaster का सपोर्ट भी इसमें देखने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट इसमें Redmi 9 Prime की तरह बैक पैनल में ही सेटअप किया गया है। बात करें अगर प्राइस की तो इसकी प्राइस ग्यारह हज़ार रुपये है, जो कि इस स्पेसिफिकेशन के साथ काफ़ी अच्छी प्राइस है और मुझे कहीं से नहीं लगता कि यह ओवर प्राइस्ड है, क्योंकि इसमें आपको सिक्स जी बी का रैम देखने को मिल जाता है, क्यों जो कि अभी तक के किसी मोबाइल में सिक्स जी बी का रैम इस प्राइस रेंज में लॉन्च नहीं किया गया है। तो यह काफ़ी अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या इसी प्राइस रेंज में आप इस मोबाइल को खरीदना पसंद करेंगे? वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए be digital with best versus top. जय हिंद।